Saregama Carvaan 2.0।
यह है कारवां क्लासिक, गौरव श्रीवास्तव के साथ हैं आप। और आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे महान संगीतकार लेजेंडरी khayyam साहब के बारे में। जी हाँ, और khayyam साहब के बहुत ही अनोखे गाने जो इन्होंने बनाए वो मैं आपके सामने लाया हूँ। और सारेगामा कारवां जो कि 5000 गानों का एक बड़ा ज़बरदस्त कलेक्शन है, उसमें से मैंने ये गाने चुने हैं। हाँ, अगर आपके पास सारेगामा कारवां है तो उसमें khayyam साहब की एक अलग प्लेलिस्ट भी है, क्योंकि संगीतकारों के हिसाब से भी जो है वो कलेक्शन उसमें मिल जाती है। आप आराम से सुन सकते हैं। किसी एक संगीतकार को सुनना चाहें तो उसे भी सुन सकते हैं, और तमाम संगीतकारों का मिक्स एंड मैच वाला हिसाब किताब हो तो वो तमाम गाने भी। अब khayyam साहब का जो जीवन रहा वो बड़ा गैर मामूली रहा। देखिए क्या रहा, ये उस पीढ़ी के कलाकार रहे जो KL Sehgal से बड़ी मुतासर थे। जी हाँ, सहगल साहब का बड़ा गहरा असर था एक पूरी जनरेशन पे, और khayyam साहब का भी जो मन था वो KL Sehgal बनने का ही था, क्योंकि ये वो ज़माना था जब आप एक्टर होते थे और अभिनय के साथ साथ अपने गाने भी खुद गाया करते थे। तो khayyam साहब ने भी सोच लिया लड़कपन में कि मैं भी KL Sehgal बनूंगा, और इसी ख्वाहिश में ये घर से भाग गए और भाग के आ गए अपने चाचा के यहाँ। तो चाचा जान ने कहा कि भाई तुम अकेले आए हो? कहते जी हाँ मैं अकेला आया हूँ। चाचा जान ने लगा दिया थप्पड़, अकेले कैसा है, इतनी हिम्मत कैसे हुई, भाईजान कहाँ है, ये क्या तरीका है। और खुशकिस्मती से वहाँ पे दादी जान जो थी वो मौजूद थी, तो उन्होंने बचा लिया। तो चाचा जान ने अगले दिन पूछा, भाई khayyam क्या बात है, तुम क्यों आए ऐसे? कहते जी मैं KL Sehgal बनना चाहता हूँ। तो इनके भोलेपन पे चाचा जान ज़रा मुस्कुरा दिए, कह रहे चलो ठीक है कोशिश करते हैं। और इनकी संगीत की विद्या जो है वो शुरू करवाई गई। और इन्हें लग रहा था कि भाई ये तो एक्टर बनना चाहते हैं, लेकिन फिर भी चाचा जान ने कहा कि पहले तुम संगीत तो सीखो, क्योंकि एक्टर्स जो हैं वो गाने भी गाते हैं। तो इस तरह से khayyam साहब का जो विधिवत प्रशिक्षण है संगीत की दुनिया में और संगीत का, वो शुरू हुआ। हाँ, आज भी बहुत बार ऐसा होता है ना कि भाई फिल्मों में काम करना तो लोग घर से भाग के मुंबई चले आते हैं। तो कुछ इस तरह का किस्सा khayyam साहब की ज़िंदगी में भी रहा। लेकिन उसके बाद किस तरह के उतार चढ़ाव रहे और क्या बड़े ज़बरदस्त किस्से बने khayyam साहब की ज़िंदगी में, और वो तमाम गाने जो इन्होंने बनाए उनके बनने के दौरान, वो भी मैं आपके साथ बांटूंगा सिर्फ और सिर्फ कारवां क्लासिक पर।
Tere Chehre Se, Tere Chehre Se Nazar Nahin हटती, नजारे हम क्या देखें, नजारे हम क्या देखें।
तुझे मिल के भी, तुझे मिल के भी प्यास नहीं घटती, नजारे हम क्या देखें, नजारे हम क्या देखें। पिघले बदन तेरी तपती निगाहों से,
शोलों की आँच आए बर्फीली राहों से।
ला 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 ला। पिघले बदन तेरी तपती निगाहों से,
शोलों की आँच आए बर्फीली राहों से। लगे कदमों से, लगे कदमों से आग लिपटती, नजारे हम क्या देखें, नजारे हम क्या देखें।
तुझे मिल के भी, तुझे मिल के भी प्यास नहीं घटती, नजारे हम क्या देखें, नजारे हम क्या देखें।
रंगों की बरखा है, खुशबू का साथ है,
किसको पता है अब दिन है कि रात है।
ला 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 ला। रंगों की बरखा है, खुशबू का साथ है,
किसको पता है अब दिन है कि रात है। लगे दुनिया ही, लगे दुनिया ही आज सिमटती, नजारे हम क्या देखें, नजारे हम क्या देखें।
तेरे चेहरे से, तेरे चेहरे से नजर नहीं हटती, नजारे हम क्या देखें, नजारे हम क्या देखें।
पलकों पे फैला तेरी पलकों का साया है,
चेहरे ने तेरे मेरा चेहरा छुपाया है।
ला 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 ला, पलकों पे फैला तेरी पलकों का साया है,
चेहरे ने तेरे मेरा चेहरा छुपाया है। तेरे जलवों की, तेरे जलवों की धुंध नहीं छटती, नजारे हम क्या देखें, नजारे हम क्या देखें।
तुझे मिल के भी, तुझे मिल के भी प्यास नहीं घटती, नजारे हम क्या देखें, नजारे हम क्या देखें।
तेरे चेहरे से, तेरे चेहरे से नजर नहीं हटती, नजारे हम क्या देखें,
नजारे हम क्या
देखें।
Kabhi Kabhi Mere Dil Mein ख्याल आता है, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए, कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए। तू अब से पहले सितारों में बस रही थी कहीं, तू अब से पहले सितारों में बस रही थी कहीं, तुझे ज़मीं पे बुलाया गया है मेरे लिए, तुझे ज़मीं पे बुलाया गया है मेरे लिए। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि ये बदन ये निगाहें मेरी अमानत है, कि ये बदन ये निगाहें मेरी अमानत है। ये गेसुओं की घनी छाँव है मेरी खातिर, ये होंठ और ये बाहें मेरी अमानत है। ये होंठ और ये बाहें मेरी अमानत है। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे बजती हैं शहनाइयाँ सी राहों में, कि जैसे बजती हैं शहनाइयाँ सी राहों में। सुहाग रात है घूंघट उठा रहा हूँ मैं, सुहाग रात है घूंघट उठा रहा हूँ मैं। सिमट रही है तू शर्मा के अपनी बाहों में, सिमट रही है तू शर्मा के अपनी बाहों में। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तू मुझे चाहेगी उम्र भर यूं ही, उठेगी मेरी तरफ प्यार की नजर यूं ही। मैं जानता हूँ कि तू गैर है मगर यूं ही, मैं जानता हूँ कि तू गैर है मगर यूं ही। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल।
ये है कारवां क्लासिक, गौरव श्रीवास्तव के साथ हैं आप और इस एपिसोड में बातचीत हो रही है खय्याम साहब की ज़िंदगी से जुड़ी, महान संगीतकार खय्याम साहब। और ये जो गाने हैं, कुछ गाने मैं चुन के ला पाया हूँ सारेगामा कारवां जो कि 5000 गानों का कलेक्शन है, उसमें से ढूंढे हैं मैंने ये तमाम गाने।
Khayyam साहब के जीवन में ये माना गया कि भाई ये तो गज़लों के बादशाह हैं, बड़ी पकड़ है इनकी गज़लों पे। वो और बात है कि हर तरह का मुख्तलिफ गीत जो है इन्होंने बनाया ज़रूर। अब उमराव जान को बड़ी मकबूलियत हासिल हुई और सभी ने कहा कि भाई कमाल का संगीत दिया है। पर उमराव जान के जब गाने बन रहे थे तो एक बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई। ऐसा लग रहा था कि आशा भोसले जी वो गाने नहीं गाएंगी। हुआ दरअसल यूँ कि उमराव जान असल ज़िंदगी में जिस तरह से उनको देखा गया या समझा गया, वो ऐसा बताया जाता था कि भाई उनकी आवाज़ ज़रा बेस लिए हुए थी, थोड़ी भारी थी। तो सुर जो हैं, दो सुर नीचे करके आशा जी से कहा गया कि आप थोड़ा लोअर स्केल पे आप गाएं। तो आशा जी ने कहा जी क्या बात कर रहे हैं, मुझसे तो गाया नहीं जा रहा, ये मेरा स्केल ही नहीं है, मैं गाऊंगी नहीं। तो खयाम साहब ने कहा कमाल कर रही हैं आप, ऐसा ना करें। कहते नहीं मैं क्या ऐसा ना करूँ, मैं गा ही नहीं पा रही हूँ, तुम क्या करूँगी, मैं नहीं गा सकती। और ऐसा लग रहा था कि वो रिकॉर्डिंग छोड़ के चली जाएंगी। तो खयाम साहब ने कहा कि भाई, और उनकी शरीक हयात जगजीत जी भी वहाँ पे मौजूद थी, तो ये सुझाया गया कि एक टेक जो स्केल खयाम साहब ने रखा है उस पर रिकॉर्ड किया जाएगा गाना, और दूसरा जो है जो आशा जी का ओरिजिनल सुर है उससे रिकॉर्ड करेंगे, और अगर पसंद आ गया, जो भी पसंद आएगा उसी पे काम होगा। तो आशा जी ने गाया। अब जो खयाम साहब ने जो सुर रखे थे उस स्केल पर आशा जी की आवाज़ एकदम निराली लगी। हाँ, और खयाम साहब ने साथ में ये बात भी कह दी कि आपको सरस्वती माँ की कसम है, आप पूरे दिल से गाना गाएंगी। और आशा जी ने जब कसम रख दी कि यदि मुझे आपके स्केल पे गाना जो है वो पसंद नहीं आया तो फिर मेरे ओरिजिनल स्केल पे रिकॉर्डिंग होगी, आपको आपके बेटे की कसम। तो ये कस्में वादों वाला हिसाब किताब हो गया था। पर खयाम साहब एकदम सही साबित हुए और आशा जी की आवाज़ जो है उसका एक अलग रूप सुनने को मिला। बड़े अजब किस्से रहे हैं साहब सुनहरे दौर में। ऐसे और भी बड़े अनोखे किस्से मैं आज के इस एपिसोड में आपके साथ बांटने वाला हूँ, सिर्फ और सिर्फ कारवां क्लासिक पर।
In Ankhon Ki Masti के In Ankhon Ki Masti के मस्ताने हजारों हैं, मस्ताने हजारों हैं, इन आँखों से वाबस्ता, इन आँखों से वाबस्ता अफसाने हजारों हैं, अफसाने हजारों हैं, इन आँखों की मस्ती के। एक तुम ही नहीं तन्हा, एक तुम ही नहीं तन्हा, उल्फत में मेरी रुसवा, उल्फत में मेरी रुसवा। इस शहर में तुम जैसे, इस शहर में तुम जैसे दीवाने हजारों हैं, दीवाने हजारों हैं, इन आँखों की मस्ती के मस्ताने हजारों हैं, इन आँखों की मस्ती के। एक सिर्फ हमी मैं को, एक सिर्फ हमी, एक सिर्फ हमी मैं को आँखों से पिलाते हैं, आँखों से पिलाते हैं। कहने को तो दुनिया में, कहने को तो दुनिया में मैं खाने हजारों हैं, मैं खाने हजारों हैं, इन आँखों की मस्ती के मस्ताने हजारों हैं In Ankhon Ki Masti के। इस शम्मे फरोज़ा को इस शम्मे फरोज़ा को आंधी से डराते हो, आंधी से डराते हो। इस शम्मे फरोज़ा के, इस शम्मे फरोज़ा के परवाने हजारों हैं, परवाने हजारों हैं In Ankhon Ki Masti के। मस्ताने हजारों हैं इन आँखों से वाबस्ता अफसाने हजारों हैं, अफसाने हजारों हैं In Ankhon Ki Masti के।
Carvaan classic radio show के एपिसोड्स को आप ऑफलाइन भी कर सकते हैं ताकि आप इसे कभी भी कहीं भी सुन सकें और एंजॉय कर सकें।
प्यार का दर्द है, प्यार का दर्द है, मीठा मीठा प्यारा प्यारा, मीठा मीठा प्यारा प्यारा।
ये हंसी दर्द ही, ये हंसी दर्द ही, दो दिलों का है सहारा, दो दिलों का है सहारा।
थोड़ा थोड़ा चैन भी है, थोड़ी थोड़ी बेकरारी, थोड़ा थोड़ा चैन भी है, थोड़ी थोड़ी बेकरारी।
और भी हो प्यार जवां, आरज़ू है ये हमारी। और भी हो प्यार जवां, आरज़ू है ये हमारी। ये मिलन हो दोबारा।
प्यार का दर्द है मीठा मीठा प्यारा प्यारा, मीठा मीठा प्यारा प्यारा।
ये हंसी दर्द ही दो दिलों का है सहारा, दो दिलों का है सहारा। मुझे मिला प्यार तेरा, तुझे मेरी चाह मिली। मुझे मिला प्यार तेरा, तुझे मेरी चाह मिली।
नए नए सपनों की हमें नई राह मिली, नए नए सपनों की हमें नई राह मिली।
एक अरमा हमारा प्यार का दर्द है, मीठा मीठा प्यारा प्यारा, मीठा मीठा प्यारा प्यारा।
ये हंसी दर्द ही दो दिलों का है सहारा, दो दिलों का है सहारा। रोज हमें मिल के भी मिलने की आस रहे, रोज हमें मिल के भी मिलने की आस रहे।
रोज मिटे प्यास कोई और कोई प्यास रहे, रोज मिटे प्यास कोई और कोई प्यास रहे। दिल दीवाना पुकारा,
प्यार का दर्द है,
मीठा मीठा प्यारा प्यारा,
हम मीठा मीठा प्यारा प्यारा,
ये हंसी दर्द ही
दो दिलों का है सहारा,
दो दिलों का है सहारा।
प्यार का दर्द है,
मीठा मीठा प्यारा प्यारा, मीठा मीठा प्यारा प्यारा। ये हंसी दर्द ही दो दिलों का है सहारा, दो दिलों का है सहारा।
यह है कारवां क्लासिक, गौरव श्रीवास्तव के साथ हैं आप। और आज के इस एपिसोड में khayyam साहब का जिक्र हो रहा है, उनके तमाम गाने जो हैं वो हम सुन रहे हैं। और ये कलेक्शन जो है जो मैं आज आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ, ये मैं ढूंढ के लाया हूँ सारेगामा कारवां, जो कि 5000 गानों का नायाब तोहफ़ा है उसमें से। और कमाल की बात यह है कि सारेगामा कारवां को आप अपने साथ ले जा सकते हैं, गाड़ी में भी ले जा सकते हैं, मान लीजिए पिकनिक पे जा रहे हैं तो साथ में लेके जा सकते हैं, क्योंकि कोई इंटरनेट की आवश्यकता नहीं है। एक चार्जर साथ में रहता है, बैटरी चार्ज करिए, वो भी लंबी चलती है। तो khayyam साहब की ज़िंदगी में बड़े उतार चढ़ाव रहे, हाँ कठिनाइयाँ भी बहुत रही। और जब इन्होंने शुरुआत की तो गुजरे वक्त के एक बहुत माने हुए संगीतकार चिश्ती बाबा, वो बड़े मकबूल थे साहब और बहुत उनका नाम था, शोहरत थी उनके पास। तो वहाँ पे इन्हें लेके गए, तो khayyam साहब वहाँ पहुँच गए चिश्ती बाबा के म्यूज़िक रूम में। तो वहाँ क्या देखा कि बहुत सारे असिस्टेंट्स जो हैं वो बैठे हुए हैं और चिश्ती बाबा काम कर रहे हैं। और इतने में एक म्यूज़िकल फ्रेज़, एक टुकड़ा जो है वो पास हुआ और चिश्ती बाबा ने प्ले किया, पियानो में बैठे हुए थे वो, और वो भूल गए चिश्ती बाबा कि क्या मैंने प्ले क्या किया। सब लोगों से पूछा कि भाई क्या प्ले किया था मैंने, बताओ मुझे। तो सबने कहा जी आपने तो इतने टुकड़े बनाए हम भूल गए। तो khayyam साहब वहाँ खड़े हुए थे और एकदम अनजान ही थे, तो इन्होंने हिम्मत करके कहा कि जी वो टुकड़ा ये था। तो पहले तो चिश्ती बाबा ने डांटा, कौन हो तुम, यहाँ कैसे आए बगैर इजाज़त। तो khayyam साहब ने कहा जी आपके दीदार करने थे तो मैं आ गया, हमारे मित्र लेकर आए हैं। कहते अच्छा क्या टुकड़ा था? तो टुकड़ा सुनाया। फिर कहा khayyam साहब ने कि आप कहें तो मैं इसकी सरगम कर दूँ। तो करो। तो सरगम करी तो बहुत अच्छा लगा चिश्ती बाबा को। उन्होंने कहा ये लड़का बड़ा अच्छा है, तो इनको अपना असिस्टेंट रख लिया। पर khayyam साहब ने कहा जी मैं तो एक्टर बनने आया हूँ, आप क्या कर रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि भाई एक्टिंग का काम भी हो जाएगा, पहले आप ज़रा संगीत में तो और महारत हासिल करें। और वहाँ से बतौर असिस्टेंट म्यूज़िक डायरेक्टर khayyam साहब की शुरुआत हुई। एक्टिंग का मामला पीछे छूट गया और फिर संगीत की दुनिया में ही ये आगे बढ़ते रहे। तो इंसान जो है उसके बहुत सारे प्लान्स हो सकते हैं, लेकिन कुदरत जो है उसके लिए कुछ और तय करके बैठी हुई होती है। और कुछ ऐसा ही khayyam साहब के साथ हुआ। अभिनय से दूर हुए, संगीत में पूरी तरह से उतर गए। ऐसी और भी बड़ी निराली दास्तानें आज इस एपिसोड के ज़रिए khayyam साहब की ज़िंदगी से जुड़ी आपके साथ बांटूंगा, सिर्फ और सिर्फ कारवां क्लासिक पर।
आ, आ, dil chiz kya hai आप मेरे जान लीजिए। dil chiz kya hai आप मेरी जान लीजिए। बस एक बार मेरा कहा, बस एक बार मेरा कहा मान लीजिए। बस एक बार मेरा कहा मान लीजिए। dil chiz kya hai आप मेरी जान लीजिए। इस अंजुमन में आपको, इस अंजुमन में इस अंजुमन में आपको, इस अंजुमन में आपको आना है बार बार, आना है बार बार। दीवारों दर को गौर से, दीवारों दर को गौर से पहचान लीजिए। दीवारों दर को गौर से पहचान लीजिए। dil chiz kya hai आप मेरी जान लीजिए।
माना के दोस्तों को नहीं, दोस्तों दोस्तों को नहीं, माना के दोस्तों को नहीं दोस्ती का पास, लेकिन ये क्या के गैर का, लेकिन ये क्या के गैर का एहसान लीजिए, लेकिन ये क्या के गैर का एहसान लीजिए। dil chiz kya hai आप मेरी जान लीजिए। कहिए तो, कहिए तो आसमां को, कहिए तो आसमां को ज़मीं पर उतार लाए। मुश्किल नहीं है कुछ भी, मुश्किल नहीं है कुछ भी अगर ठान लीजिए, मुश्किल नहीं है कुछ भी अगर ठान लीजिए। dil chiz kya hai आप मेरी जान लीजिए। बस एक बार, बस एक बार, बस एक बार मेरा कहा मान लीजिए, मान लीजिए, मान लीजिए।
I hope you are enjoying the show. इस एपिसोड को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर जरूर करें।
फिर छिड़ी रात बात फूलों की, फिर छिड़ी रात बात फूलों की।
रात है या बारात फूलों की, रात है या बारात फूलों की। फूल के हार, फूल के गजरे, फूल के हार, फूल के गजरे, शाम फूलों की, रात फूलों की, शाम फूलों की, रात फूलों की।
फिर छिड़ी रात बात फूलों की। आपका साथ साथ फूलों का, आपका साथ साथ फूलों का, आपकी बात बात फूलों के, आपकी बात बात फूलों के। फिर छिड़ी रात बात फूलों की।
फूल खिलते रहेंगे दुनिया में, फूल खिलते रहेंगे दुनिया में, रोज निकलेगी बात फूलों की, रोज निकलेगी बात फूलों की।
फिर छिड़ी रात बात फूलों की।
नजरें मिलती हैं जाम मिलते हैं, नजरें मिलती हैं जाम मिलते हैं, मिल रही है हयात फूलों के, मिल रही है हयात फूलों के। फिर छिड़ी रात बात फूलों की। ये महकती हुई गजल मखदूम, ये महकती हुई गजल मखदूम, जैसे सहरा में रात फूलों की, जैसे सहरा में रात फूलों की। फिर छिड़ी रात बात फूलों की, रात है या बारात फूलों की।
ये है कारवां क्लासिक, गौरव श्रीवास्तव के साथ हैं आप और आज के इस एपिसोड में हम महान संगीतकार खयाम साहब की बातें कर रहे हैं और खयाम साहब के साथ एक बड़े निराले गीतकार साहिर लुधियानवी का नाम भी जुड़ा। और आपको ये बड़ी हैरानी होगी आपको कि जो ये कलेक्शन है ना सारेगामा कारवां, 5000 गानों का जो कलेक्शन है, उसमें बड़े दिग्गज गीतकारों के कलेक्शंस भी मौजूद हैं कि वो तमाम गाने जो साहिर साहब ने लिखे हैं या मजरूह साहब ने लिखे हैं उनकी भी एक अलग कलेक्शन है। तो यदि कोई आपका फेवरेट गीतकार है और आप चाहते हैं कि सिर्फ उसी के गाने सुने तो वो सुविधा भी उसमें मौजूद है। खयाम साहब और साहिर साहब की जब मुलाकात हुई तो इन्होंने, खयाम साहब ने साहिर साहब की कुछ नज़मों और गज़लों की जो कलेक्शन थी उसको कंपोज़ करके उन्हें सुनाया। हाँ, एक एक गज़ल सुनाई कि भाई आपने ये लिखा था और मैंने ये कॉम्पोजिशन बनाई है। तो साहिर साहब ने सुना और सुनने के बाद कहा कि भाई ऐसा लग रहा है कि आपने म्यूज़िक ही नहीं दिया, ये तमाम गज़लें जो हैं, जो नज़में हैं, ये लिखी भी खयाम नहीं है, ये साहिर ने नहीं लिखी है।
इतना बड़ा कॉम्प्लीमेंट दिया। और जब फिल्म कभी कभी का निर्माण हो रहा था तब साहिर साहब गए खयाम साहब के पास और कहने लगे कि भाई तुम्हारे भाई की ज़िंदगी पे फिल्म बन रही है तो इसका संगीत भी आप ही को देना होगा और ये मेरी ज़िंदगी पे पिक्चर बन रही है। तो फिल्म कभी कभी जो है वो साहिर साहब की ज़िंदगी से मुतासिर होकर बनाई गई थी। हाँ, और खयाम साहब ने संगीत दिया। और ये यहाँ तक बात आई कि यश चोपड़ा साहब जो कि इस फिल्म को बना रहे थे, उन्होंने कहा कि भाई आप गज़लों में तो आप बादशाह हैं, लेकिन इसमें चिंटू जी भी हैं, ऋषि कपूर साहब भी हैं, उनके लिए भी कुछ करना पड़ेगा। तो खयाम साहब ने कहा आप चिंता ना करें, उनके लिए भी कुछ बहुत बढ़िया म्यूज़िक बनाया जाएगा जिसमें डांस हो सके और हीरो हीरोइन जो है वो रोमांस भी करें और डांस भी करें। तो कभी कभी एक बड़ी ज़बरदस्त म्यूज़िक एल्बम बनकर आई, एक फिल्म बनकर आई जहाँ पे गज़लें भी, नज़में भी हैं और वो गाने भी जिसमें आप डांस कर सकते हैं, है ना। तो ये जोड़ी रही साहिर साहब और खयाम साहब की। और ऐसा बताया गया कि फिल्में तो इन्होंने 5 ही करी होंगी साथ, लेकिन सबको लगता था कि इन्होंने बहुत सारी फिल्में साथ की हैं, क्योंकि निजी ताल्लुकात भी बड़े गहरे थे और एकदम भाइयों की तरह ये रहा करते थे। बड़ी ज़बरदस्त यादें जो हैं वो चली आ रही हैं इन गानों के साथ। ऐसी और भी बड़ी अनोखी दास्तानें आपके साथ बांटूंगा सिर्फ और सिर्फ कारवां क्लासिक पर।
मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हस्ती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हस्ती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैं पल दो पल का शायर हूँ। मुझसे पहले कितने शायर आए और आकर चले गए, कुछ आहें भर कर लौट गए, कुछ नगमे गा कर चले गए। वो भी एक पल का किस्सा थे, मैं भी एक पल का किस्सा हूँ, कल तुमसे जुदा हो जाऊंगा, गो आज तुम्हारा हिस्सा हूँ। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हस्ती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैं पल दो पल का शायर हूँ।
कल और आएंगे नग़मों की खिलती कलियां चुनने वाले, मुझसे बेहतर कहने वाले, तुमसे बेहतर सुनने वाले। कल कोई मुझको याद करे, क्यों कोई मुझको याद करे, मसरूफ ज़माना मेरे लिए, क्यों वक्त अपना बर्बाद करे। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हस्ती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हस्ती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैं पल दो पल का शायर हूँ।
आज के शो के सभी गाने आप सारेगामा कारवां से सुन रहे हैं। सारेगामा कारवां इस तोहफे में है 5000 सुनहरे गाने और कुछ यादें।
ऐ दिले नादां, ऐ दिले नादां, ऐ दिले नादां, आरज़ू क्या है, जुस्तजू क्या है। ऐ दिले नादां, ऐ दिले नादां, आरज़ू क्या है, जुस्तजू क्या है। ऐ दिले नादां। हम भटकते हैं, क्यों भटकते हैं दश्त सहरा में। ऐसा लगता है मौज प्यासी है अपने दरिया में। कैसी उलझन है, क्यों ये उलझन है। एक साया सा रूबरू क्या है। ऐ दिले नादां, ऐ दिले नादां, आरज़ू क्या है, जुस्तजू क्या है। क्या क़यामत है, क्या मुसीबत है, कह सकते किसका अरमां है। जिंदगी जैसे खोई खोई है, हैरा हैरा है। ये ज़मीं चुप है, आसमां चुप है, फिर ये धड़कन सी चार सू क्या है। ऐ दिले नादां, ऐ दिले नादां, ऐ दिले नादां, ऐसी राहों में कितने कांटे हैं। आरज़ू ने हर किसी दिल को दर्द बांटे हैं। कितने घायल हैं, कितने बिस्मिल हैं, इस खुदाई में एक तू क्या है, एक तू क्या है, एक तू क्या है। ऐ दिले नादां, ऐ दिले नादां।
ये है कारवां क्लासिक, गौरव श्रीवास्तव के साथ हैं आप और इस एपिसोड में महान संगीतकार खयाम साहब की गज़लें और गीत जो हैं वो आपके सामने आ रहे हैं। और एक बड़ा निराला गाना रहा जिसने फिल्म इंडस्ट्री में धूम मचा दी। ये वो गाना था जिसे सुनने के बाद ऐसा बताया जाता है कि अमिताभ बच्चन साहब की शरीक हयात जया जी जो हैं वो पहुंची थी खयाम साहब के पास और कहा था कि भाई ये गाना आप दें, ये गाना रिकॉर्ड हुआ है। और बच्चन साहब बड़े खुश हैं कि भाई ऐसा एक गाना बना है और ये गाना भी रिलीज़ भी नहीं हुआ था तब इसकी धूम मच गई थी, और रिलीज़ होने के बाद तो खैर कमाल ही हो गया। गाना रहा ए दिले नादान। अब कमाल की बात यह है कि कमाल अमरोही साहब की फिल्म रज़िया सुल्तान, जिसके गीतकार रहे जान निसार अख्तर साहब, जिनके बेटे जावेद अख्तर बहुत बड़े राइटर और फिर गीतकार बने आगे जाकर, तो जान निसार अख्तर साहब ने इस गाने के लिए तकरीबन 200 शेर लिखे। हाँ, एक के बाद एक शेर जो हैं वो लिखते जा रहे थे, लेकिन अमरोही साहब कह रहे थे कि नहीं अख्तर साहब कुछ और कुछ और लिखें, कुछ बढ़िया लिखें और अच्छा लिखें। और इस तरह करते करते 200 शेर लिखे गए और उसमें से चंद शेर चुने गए इस गाने के लिए। और वाकई लता मंगेशकर जी ने भी ये बात मानी कि इस गाने के रिकॉर्डिंग के बाद बहुत लंबे वक्त तक ये गाना उनके जहन में गूंजता रहा। और इस गाने से खयाम साहब को तो जाहिर सी बात है बड़ी मकबूलियत मिली और ये कमाल का गीत बन के निकल कर आया। तो एक एक गाना जो है उस पर बड़ी मेहनत करी गई है और खयाम साहब ने तो खैर पूरा जीवन संगीत में लगा दिया, तमाम कठिनाइयों के बावजूद, निजी त्रासदियों के बावजूद। बहुत ही निराले और अजीम कलाकार रहे हमारे खयाम साहब। ऐसी और भी बड़ी ज़बरदस्त दास्तानें और बड़े अनोखे गाने जो हैं वो आप तक पहुंचते रहेंगे आने वाले एपिसोड्स में भी, सिर्फ और सिर्फ कारवां क्लासिक पर।
हर तरफ हुस्न है जवानी है, आज की रात क्या सुहानी है। रेशमी जिस्म, हाँ रेशमी जिस्म थरथराते हैं, मरमरी ख्वाब गुनगुनाते हैं।
धड़कनों में सुरूर फैला है, रंग नजदीक दूर फैला है।
दावते इश्क दे रही है फजा, आज हो जा किसी हसी पे फिदा।
के
मोहब्बत बड़े काम की चीज है, काम की चीज है। मोहब्बत बड़े काम की चीज है, काम की चीज है।
मोहब्बत के दम से है दुनिया की रौनक, मोहब्बत न होती तो कुछ भी न होता। नजर और दिल की पनाहों की खातिर ये जन्नत न होती तो कुछ भी न होता। यही एक आराम की चीज है,
काम की चीज है मोहब्बत बड़े काम की चीज है, काम की चीज है।
किताबों में छपते हैं चाहत के किस्से, हकीकत की दुनिया में चाहत नहीं है। किताबों में छपते हैं चाहत के किस्से, हकीकत की दुनिया में चाहत नहीं है। जमाने के बाजार में ये वो शय है कि जिसकी किसी को जरूरत नहीं है। ये बेकार बेदाम की चीज है,
ये कुदरत के इनाम की चीज है,
ये बस नाम ही नाम की चीज है।
काम की चीज है मोहब्बत बड़े काम की चीज है, काम की चीज है। मोहब्बत से इतना खफा होने वाले, चला आज तुझको मोहब्बत सिखा दे। तेरा दिल जो बरसों से वीरा पड़ा है, किसी नाज़नीना को इसमें बसा दे। मेरा मशवरा काम की चीज है,
काम की चीज है,
मोहब्बत बड़े काम की चीज है, काम की चीज है।
ये बेकार बेदाम की चीज है,
काम की चीज
है, मोहब्बत बड़े काम की चीज है, काम की चीज है,
मोहब्बत बड़े काम की चीज है,
काम की चीज है।
इस Carvaan classic radio show को आप एज पॉडकास्ट भी सुन सकते हैं on Android and Apple platforms.
दिखाई दिए यूं के बेखुद किया, दिखाई दिए यूं के बेखुद किया, हमें आपसे भी जुदा कर चले। दिखाई दिए यूं के बेखुद किया, दिखाई दिए यूं। जब सजदा करते ही करते गई, जब सजदा करते ही करते गई, हक़ बंदगी हम अदा कर चले। दिखाई दिए यूं के बेखुद किया, हमें आपसे भी जुदा कर चले। दिखाई दिए यूं। परस्तिश किया तक के बुत तुझे, परस्तिश किया तक के बुत तुझे, नजर में सबों की खुदा कर चले। दिखाई दिए यूं के बेखुद किया, हमें आपसे भी जुदा कर चले। दिखाई दिए यूं।
बहुत आरज़ू थी गली की तेरी, बहुत आरज़ू थी गली की तेरी, सोया से लहू में नहा कर चले, दिखाई दिए यूं के बेखुद किया, हमें आपसे भी जुदा कर चले, दिखाई दिए यूं के बेखुद किया, दिखाई दिए यूं।
कैसा लगा आपको ये शो? प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। हर हफ्ते हम carvaan classic radio show का एक नया एपिसोड लेकर आते हैं, so do tune in every week. और saregama music चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशंस को ऑन भी कर लीजिए ताकि कोई भी एपिसोड मिस ना हो।